बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना के देश से जल्दबाजी में और बिना किसी औपचारिकता के चले जाने से न केवल भारत सरकार को नुकसान हुआ है, बल्कि उसके हाल ही के दिन में पड़ोस में संभवतः सबसे बड़ी विदेश नीति चुनौती का सामना करना पड़ा है, जिसके कारण इस साल Maldives के साथ संबंधों में आई उथल-पुथल पार्क में टहलने जैसी लग सकती है। जी हां, अपनी कई असफलताओं और घरेलू राजनीति में लगातार अस्थिर स्थिति के बावजूद भारत के नजरिए से हसीना ने धार्मिक चरमपंथी और भारत विरोधी ताकतों को कंट्रोल में रखकर क्षेत्रीय स्थिरता के लिए काम किया। इन सब के बीच में एनएसए अजीत डोभाल ने हिंडन एयरबेस पर हसीना से मुलाकात की। बहरहाल भारत की ओर से देर शाम तक ढाका में हुए घटनाक्रम पर अब तक कोई भी आधिकारिक प्रतिक्रिया सामने नहीं आई, जिसने हसीना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन को बांग्लादेश का आंतरिक मामला बताया था। अब देखिए, ढाका से जो खबरें मिल रही है उसके मुताबिक आने वाले वक्त में सेना के द्वारा गठित अंतरिम सरकार में हसीना की आवामी लीग को शामिल बिल्कुल नहीं किया जाएगा, जबकि विपक्षी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी यानी कि बीएनपी और प्रतिबंधित जमात इस्लामी के प्रतिनिधियों को भी शामिल इसमें किया जाएगा। जमात को पाकिस्तान के साथ साथ अपने संबंधों के लिए जाना जाता है, लेकिन बीएनपी ने इस साल की शुरुआत में चुनाव नहीं लड़ा था क्योंकि एक कार्यवाहक सरकार के अधीन नहीं था। इतने ने बीएनपी ने भारत विरोधी भावनाओं को भड़काने का कोई मौका नहीं गंवाया, जबकि जमात और बीएनपी ने मिलकर जुलाई की शुरुआत में एक छात्र आंदोलन के रूप में शुरू हुए आंदोलन को शासन परिवर्तन के लिए एक हिंसक देशव्यापी आंदोलन में बदलने की कोशिश की। जबकि भारत को हालांकि इस बात की उम्मीद होगी कि सेना नई सरकार पर एक नरम असर डालेगी, फिर भी बहुत कुछ है जिसके बारे में उसे चिंता होगी। देखिए, हसीना के नेतृत्व में बांग्लादेश में राजनीतिक अस्थिरता ने भारत को देश में आर्थिक विकास पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति दी, जिसे सरकार अपने पूर्वोत्तर इलाके के विकास में एक अपरिहार्य भागीदार के रूप में देखती है। यानी कि भारत ये पूरी तरीके से मानता है कि जब शेख हसीना का नेतृत्व था तब वो कहीं ना कहीं भारत के लिए पॉजिटिव रिस्पॉन्स था। अब ऊर्जा और कनेक्टिविटी पर ध्यान केंद्रित करने वाली विकास साझेदारी फली फूली और इससे भारत को बांग्लादेश के साथ साथ 4000 किलोमीटर की सीमा पर सहयोग और शांतिपूर्ण सीमा जो है वो कहीं ना कहीं स्थापित हुई। इतना ही नहीं, नशीली दवाओं, मानव तस्करी और जाली नोटों से संबंधित मुद्दों को हल करने में बहुत मदद मिली। देखिए, भारत इस बात को लेकर चिंतित होगा कि ढाका में नई सरकार के आने के बाद इस तरह की पहल जो है वो किस तरीके से प्रभावित होगी।